हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं दुर्गेश आप सभी का स्वागत करता हूं rwa के इस परिवार में। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हो, हम लोग पढ़ रहे हैं बिहार जी के, और बिहार जी के आपको पता होगा कि आपकी एग्ज़ाम्स की तिथि आ गई है। जो आपका प्रैक्टिस सेट नंबर दिख रहा है सत्रह, यही सत्रह दिसंबर को आपका एग्ज़ाम है। कब एग्ज़ाम है? तो सत्रह दिसंबर को आपको फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में एग्ज़ाम है। तो डियर फ्रेंड्स, ये मत भूलिएगा कि अब एग्ज़ाम का डेट आ गया है, हम तैयारी कर रहे हैं कर रहे हैं तो अपनी तैयारी में दुगनी रफ्तार लगा दो, क्योंकि ये वक्त दोबारा नहीं आता है, ठीक है। और वक्त के गरिमा को समझो, क्योंकि ये एक बार बीत जाता है तो फिर दोबारा नहीं लौट कर आता। डियर फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और बहुत ही अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो चलिए आज के क्लास को हम क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। ये रहा पहला क्वेश्चन, बिहार में कितने विश्वविद्यालय? तो जिस टाइम पे क्वेश्चन पूछा गया था उस टाइम पे बिहार में कितने विश्वविद्यालय थे? तो बिहार में विश्वविद्यालय बारह थे। लेकिन वर्तमान में ये क्वेश्चन करीब दो हज़ार के दो हज़ार पाँच के आसपास का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, और उस टाइम पे बिहार में कितने कितने विश्वविद्यालय थे भाई? दो हज़ार पाँच के आसपास का पी वाई क्यू है। और वर्तमान में कहाँ, वर्तमान में बिहार में कितने विश्वविद्यालय भैया? तो वर्तमान में बिहार में जो है वो तीस विश्वविद्यालय। कितने विश्वविद्यालय हैं? तीस विश्वविद्यालय। अच्छा आप मुझे बताओ कि पटना विश्वविद्यालय क्या इसमें से एक है? क्या पटना विश्वविद्यालय जो है क्या इसमें से एक है कि नहीं है? अच्छा इसी में देखिएगा तो आपको पता चलेगा बाईस विश्वविद्यालय जो है वो सरकारी विश्वविद्यालय। कितने? बाईस विश्वविद्यालय क्या है? तो सरकारी विश्वविद्यालय। क्या है भैया? तो बाईस विश्वविद्यालय सरकारी विश्वविद्यालय। कितने हैं भैया? तो सरकारी विश्वविद्यालय। ठीक इसी के क्रम में सात जो है वो निजी विश्वविद्यालय। कितने? सात निजी विश्वविद्यालय है बिहार में। कितने निजी विश्वविद्यालय है? सात निजी विश्वविद्यालय है और एक मुक्त विश्वविद्यालय। कौन सा? एक जो है वो मुक्त विश्वविद्यालय है। यानी कि बिहार में टोटल विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है? तो टोटल विश्वविद्यालयों की संख्या वर्तमान में तीस है। बाईस विश्वविद्यालय सरकारी है, सात निजी विश्वविद्यालय है और एक मुक्त विश्वविद्यालय। कितने? तो एक जो है वो मुक्त विश्वविद्यालय जिसे आप एन आई ओ एस कहते हो, N I O S board. क्या चीज़? N I O S board कहते हो, वो है। यानी कि बिहार में टोटल विश्वविद्यालय की संख्या कितनी है भैया? तो बिहार में टोटल विश्वविद्यालय की संख्या जो है वो तीस है। कितने है भैया? तीस है। क्लियर है? कोई दिक्कत है नहीं ना? चलो आगे बढ़े।
आगे बढ़ने पे नेक्स्ट क्वेश्चन मिलता है। अच्छा, आपने से हमने पूछा था पटना विश्वविद्यालय, कौन सा? पटना विश्वविद्यालय। तो पटना विश्वविद्यालय की स्थापना कब होती है? तो पटना विश्वविद्यालय की जो स्थापना है वो 1 अक्टूबर 1917 को होता है। कितने? 1 अक्टूबर 1917 को होता है। बताओ, बिहार में सर्च लाइट समाचार पत्र के संपादक कौन थे? इसमें ऑप्शन नंबर ई लिखो महेश्वर प्रसाद। कौन जी? ऑप्शन नंबर डी लिखो, क्या चीज? ए बी सी डी और ई लिखो, इसमें ई लिखो महेश्वर प्रसाद, महेश्वर प्रसाद। तो सर्च लाइट पत्रिका के प्रकाशक कौन है? आप मुझे जल्दी से बता दो। अब्दुल बारी, लंबोदर मुखर्जी, मुरली मनोहर प्रसाद या फिर रामानंद चटर्जी या फिर महेश्वर प्रसाद जी। जल्दी से बताओ जी, बताओ। तो इसके संपादक दो व्यक्ति थे। सबसे पहले हैदर हुसैन जी थे। कौन थे? हैदर हुसैन जी थे। और दूसरा की बात करें तो दूसरे नंबर में आते हैं महेश्वर प्रसाद। यानी कि ये तीनों मिल, ये दोनों मिलकर के क्या करते हैं तो इस पत्रिका का संपादन करते हैं। क्या चीज़? सर्च लाइट नामक पत्रिका का। अच्छा, आपको पता होगा गुरु प्रसाद सेन बहुत बड़े इंग्लिश के ज्ञाता हुए, जिन्होंने बिहार में एक पत्रिका लिखा जो कि बिहार की पहली इंग्लिश पत्रिका थी, द बिहार हेराल्ड। कौन सा? द बिहार हेराल्ड नामक पत्रिका किसने लिखा था? तो गुरु प्रसाद सेन जी लिखते हैं। तो गुरु प्रसाद सेन जी कौन सी पत्रिका लिखते हैं? द बिहार हेराल्ड नामक पत्रिका गुरु प्रसाद सेन जी के द्वारा लिखा जाता है। ठीक इसी के क्रम में हमने आपको बताया महेश्वर प्रसाद जी, महेश्वर प्रसाद जी और हैदर हुसैन दोनों लिखते हैं। अच्छा, बिहार पटना गजट किसने लिखा है बताओ? पटना गजट नामक पत्रिका किसने लिखा? तो इस पत्रिका को संपादन करने वाले व्यक्ति का नाम क्या था? बोलिए। मोहम्मद यूनुस। क्या चाहिए सर, मैं उत्तर प्रदेश से हूँ, मुझे क्या लेकर आना पड़ेगा आईडी के रूप में? कहाँ एग्जामिनेशन? आप आधार कार्ड ले लेना, आधार कार्ड ले लेना और जो आपका एडमिट कार्ड होगा, हॉल टिकट होगा वो ले लेना। यानी कि पटना गजट किसने लिखा है? तो पटना गजट मोहम्मद यूनुस ने लिखा है। किसने लिखा है भैया? यूनुस जो है वो पटना गजट का संपादन करता है। ठीक इसी के क्रम में अगर हम आपसे पूछे कि भैया आप मुझे बताओ कि बिहार का पहला हिंदी पत्रिका कौन सा था, तो बिहार बंधु जो है वो बिहार का पहला हिंदी पत्रिका था। अच्छा, मैं आपसे एक और क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ कि मजहरुल हक किसके द्वारा? मजहरुल हक द्वारा एक पत्रिका लिखा जाता है, कौन सा? तो वो होता है द मदरलैंड। कौन सा जी? द मदरलैंड नामक पत्रिका कौन लिखते हैं? तो वो द मजहरुल, मजहरुल हक जी के द्वारा लिखा जाता है। ठीक है, चलो आगे बढ़े।
Next question, doctor Rajendra Prasad को संविधान सभा का अस्थायी सभापति कब चुना गया? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, अच्छा आपको पता होगा कि कैबिनेट मिशन के सिफारिश पर हमारे यहाँ पे क्या चीज़, तो संविधान सभा का निर्माण किया गया। और संविधान सभा का जब निर्माण किया गया उस वक्त 9 दिसंबर 1946 को प्रथम बैठक होता है। कब? 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा का प्रथम बैठक होता है। कब? संविधान सभा का प्रथम बैठक होता है। और इसी संविधान सभा के प्रथम बैठक में कौन भैया, तो इस संविधान सभा के प्रथम बैठक में इसकी अस्थायी अध्यक्ष चुनी जाती है। किसे? क्या चीज? तो अस्थायी अध्यक्ष चुना जाता है जो कि बिहार के ही एक व्यक्ति होते हैं जिसका नाम होता है सच्चिदानंद सिन्हा, जिसे आप आधुनिक बिहार के क्या मानते हो? सच्चिदानंद सिन्हा। तो सच्चिदानंद सिन्हा जी जो है वो क्या होते हैं? और अस्थायी अध्यक्ष चुने जाते हैं। ये आधुनिक बिहार के निर्माता के रूप में भी जाने जाते हैं। क्या चीज? आधुनिक बिहार के निर्माता के रूप में जाने जाते हैं। तो आधुनिक बिहार के निर्माता किसे कहते हैं? तो वो कहते हैं सच्चिदानंद सिन्हा को। अच्छा, फिर क्या होता है, 11 दिसंबर 1946 को हमारे संविधान का द्वितीय बैठक होता है, यानी कि सेकंड बैठक होता है, और इसमें संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुन लिया जाता है। कौन सा? अस्थायी अध्यक्ष चुन लिया जाता है। और अस्थायी अध्यक्ष किसे चुनते हैं संविधान सभा का? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का। वही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जिसे बाद में भारत के राष्ट्रपति 24 जनवरी 1950 को, कब? 24 जनवरी 1950 को, कब भैया? 24 जनवरी 1950 को क्या बना लिया जाता है? भारत का राष्ट्रपति चुन लिया जाता है। भारत का राष्ट्रपति चुन लिया जाता है। और फाइनली यह अपने पद पर आसीन होते हैं 26 जनवरी 1950 को। अच्छा, ये सारी चीज़ें करने के बाद आपको पता ही होगा कि 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा का तृतीय बैठक होता है और इसमें पंडित नेहरू जो है वो उद्देश्य प्रस्ताव पेश करते हैं। क्या करते हैं? तो उद्देश्य प्रस्ताव पेश करते हैं। तो उद्देश्य प्रस्ताव किसने पेश करा था? तो उद्देश्य प्रस्ताव जो है वो पंडित नेहरू जी के द्वारा पेश किया जाता है। ठीक है जी, कोई दिक्कत है नहीं ना? चलो सर, बिहार का करंट लेकर आइए आए हैं, बिहार का करंट अफेयर लेकर के कल से, कल के क्लास से, कल या परसों के क्लास से आएंगे, don't worry. ठीक है, कोई दिक्कत है नहीं ना? चलो आगे बढ़े भैया, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसका ऑप्शन कौन सा होगा? दिसंबर 1946 में जो है वो चुना जाता है। अच्छा, आपको पता होगा संविधान बनकर तैयार कब हुआ? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान बनकर क्या होता है, तो संविधान तैयार होता है। और संविधान तैयार होने में कितना टाइम? तो दो साल ग्यारह महीना, कितना? दो साल ग्यारह मंथ अट्ठारह दिन लगते हैं। कितने दिन लगते हैं? अट्ठारह दिन हमारे संविधान को बनने में लगते हैं। बताइए इसका आंसर। स्वामी सहजानंद सरस्वती ने एक पत्रिका का प्रकाशन किया था जिसका नाम था, स्वामी सहजानंद जी जो थे सर ये बिहार एसएससी का पीवाईक्यू है क्या, बताइए ना। नहीं, ये बिहार एसआई का कुछ पीवाईक्यू है और मिक्स पीवाईक्यू है जो प्रीवियस ईयर में बिहार से रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है जी। ठीक इसी के क्रम में स्वामी सहजानंद सरस्वती ने एक पत्रिका का प्रकाशन किया। अच्छा, स्वामी सहजानंद जी सरस्वती जी जो है ये क्या चीज़, एक किसान नेता थे। कौन सा नेता थे? तो किसान नेता, किसान नेता है। और इन्हीं के द्वारा बिहार में एक लेख लिखा जाता है जिसका नाम है किसान क्या करे। कौन सा? किसान क्या करे नामक लेख यही लिखते हैं। ठीक इसी के क्रम में आपको पता होगा इन्हीं के द्वारा हुंकार नामक पत्रिका लिखा जाता है। कौन सा? हुंकार नामक पत्रिका जो है वो इन्हीं के द्वारा लिखा जाता है। डियर फ्रेंड्स, आपको एक बात और पता होगा, हुंकार नामक पत्रिका जब इनके द्वारा लिखा जाता है तो वर्ष 1928 में, क्या चीज़ में, तो वर्ष 1928 में बिहार किसान सभा का, क्या चीज़, बिहार किसान सभा का, बिहार किसान सभा का प्रस्ताव आता है और वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में बिहार किसान सभा की स्थापना होती है। क्या चीज़? बिहार किसान सभा की स्थापना होती है। यानी कि आप कह सकते हो तो बिहार किसान सभा की स्थापना कब होती है? वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में। अच्छा, आपको पता होगा कि उन्नीस सौ छत्तीस में जो है क्या चीज़, बिहार भारतीय भारतीय किसान महासभा की स्थापना होती है। क्या चीज़ की? तो भारतीय किसान महासभा की स्थापना होती है। तो क्या चीज, भारतीय किसान महासभा की स्थापना कब होती है? वर्ष 1936 में होती है। यानी कि हुंकार नामक पत्रिका जो है ये इन्हीं के द्वारा लिखा जाता है। अच्छा, आपसे हमने पूछा था कि द मदरलैंड नामक पत्रिका कौन लिखते हैं, बताओ। द मदरलैंड नामक पत्रिका कौन लिखता है? तो द मदरलैंड नामक पत्रिका लिखने वाले व्यक्ति का नाम होता है, बताओ मुझे क्या नाम था? सर मैं भी किसान ही हूँ। बहुत बढ़िया जी, आप भी किसान हो तो ये तो और भी अच्छी बात है, ताकि आप अपनी दुगनी मेहनत से अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएं, ठीक है। और द मदरलैंड नामक पत्रिका इन्हीं के द्वारा लिखा जाता है। द मदरलैंड नामक पत्रिका किसके द्वारा लिखा जाता है? तो वो लिखा जाता है किसके द्वारा? स्वामी सहजानंद सरस्वती जी के द्वारा। अच्छा, एक बात और मुझे बताओ कि द मदरलैंड नामक पत्रिका स्वामी सहजानंद सरस्वती जी के द्वारा नहीं लिखा जाता है, ये मजहरुल हक जी के द्वारा लिखा जाता है। किसके द्वारा? तो मजहरुल हक जी के द्वारा, मजहरुल हक जी के द्वारा लिखा जाता है, ठीक है। बताओ नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के प्रमुख समाचार पत्र बिहारी के संपादक कौन थे? तो बिहारी के समाच बिहारी के संपादक कौन थे भैया? तो बिहारी के संपादक महेश्वर प्रसाद जी थे। कौन? बाबू महेश्वर प्रसाद थे। बिहारी के समाचार पत्र के लेखक कौन थे? तो वो हो जाते हैं बाबू महेश्वर प्रसाद जी। कौन होते हैं भैया? बाबू महेश्वर प्रसाद जी। अभी जो हम पढ़ा रहे हैं वो शिक्षा से संबंधित तथा शिक्षा, खेल एवं पत्रिका, क्या चीज़? शिक्षा, खेल एवं पत्रिका से संबंधित जो है वो हम क्वेश्चन करवा रहे हैं, ठीक है। हमने बताया था आपको कि हम टॉपिक वाइज क्वेश्चन को लेकर के चलेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत है नहीं ना। चलिए आगे बढ़े। बताइए, बिहार से रश्मि कुमारी एक क्या है? तो रश्मि कुमारी जो है इनका जन्म बिहार के मुजफ्फरपुर जिले में हुआ। कहाँ पे हुआ है? तो मुजफ्फरपुर जिले में हुआ। कहाँ पे हुआ है? मुजफ्फरपुर जिले में हुआ है। और इन्होंने मालदीव में, कहाँ पे? तो मालदीव में कैरम, क्या चीज़? अंतर्राष्ट्रीय कैरम चैंपियनशिप का खिताब जीती है। क्या चीज़? अंतर्राष्ट्रीय कैरम चैंपियनशिप का खिताब जीती है। अच्छा, आप मुझे बताओगे कि अनुग्रह नारायण शील्ड क्या चीज़ से संबंधित है? अनुग्रह नारायण शील्ड, अनुग्रह नारायण शील्ड जो है वो क्या चीज़ से संबंधित है? हेमंत ट्रॉफी क्या चीज़ से संबंधित है? हेमंत ट्रॉफी क्या चीज़ से संबंधित है? तो आपको पता होगा अनुग्रह नारायण शील्ड जो है वो फुटबॉल से संबंधित है। किससे? तो फुटबॉल से संबंधित है, बल्कि हेमंत ट्रॉफी क्रिकेट से संबंधित है। किससे? तो क्रिकेट से संबंधित हो जाता है। क्या चीज़? तो ये हेमंत ट्रॉफी हो जाता है, ठीक है। बताओ नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के राजनीतिज्ञ स्वर्गीय रघुवंश प्रसाद सिंह पहली बार किस लोकसभा के लिए निर्वाचित हुए थे? बताइए जल्दी से बताइए। रघुवंश प्रसाद सिंह जो थे, स्नेहा कुमारी जी बिहार जी के जो है बिहार एसएससी में कंप्लीट हो चुका है, यहाँ पे पढ़िए आराम से, ठीक है। कोई दिक्कत है यहाँ तक? नहीं ना? चलिए अब बताओ कि बिहार के राजनीतिज्ञ स्वर्गीय रघुवंश प्रसाद सिंह पहली बार किस लोकसभा के लिए निर्वाचित हुए थे? तो वह जो होते हैं वो ग्यारहवीं लोकसभा के लिए होते हैं। कौन से? ग्यारहवीं लोकसभा के लिए। अच्छा, आपको पता होगा कि वर्ष 2019 में भी चुनाव हुआ। क्या चीज़? वर्ष 2019 में चुनाव हुआ लोकसभा का। अब कब होगा? तो वर्ष 2024 में होगा। तो हम आपसे पूछे कि पीएम का चुनाव हुआ था क्या? तो पीएम का चुनाव नहीं, पीएम की नियुक्ति होती है। क्या होती है? पीएम की नियुक्ति होती है। क्या चीज होती है भैया? पीएम की नियुक्ति होती है। और पीएम की नियुक्ति कैसे होती है? लोकसभा के, लोकसभा के बहुमत दल के नेता को, बहुमत दल के, बहुमत दल के नेता को, बहुमत दल के नेता को क्या बनाया जाता है? तो बहुमत दल के नेता को बनाया जाता है क्या भैया? बोलो, बहुमत दल के नेता को पीएम बनाया जाता है, बल्कि पीएम का नियुक्ति होता है। क्या होता है? पीएम की नियुक्ति होती है, ठीक है। सर जी आपका मनपसंद कार्टून कौन है?
मेरा तो डोरेमोन है आपका, मेरा कोई कार्टून ही ना, मैं खुद ही कार्टून हूँ। चलो ठीक है। अच्छा आप मुझे बताओ कि लोकसभा का जो चुनाव होता है, लोकसभा के बारे में आपको पता होगा, मान लेते हैं कि ये संसद है, क्या है ये संसद है, ये लोकसभा है और ये राज्यसभा है। तो लोकसभा और राज्यसभा में क्या फ़र्क है? लोकसभा और राज्यसभा में क्या फ़र्क है? तो लोकसभा जो है ना, ये लोकसभा में भारत में कितने 543 सीट है, राज्यसभा में कितने 245 सीट है। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए आपकी आयु 30 ईयर की होनी चाहिए, लोकसभा का सदस्य बनने के लिए आपकी आयु 25 ईयर की होनी चाहिए। लोकसभा को अस्थायी सदन कहते हैं, क्या कहते हैं? अस्थायी सदन कहते हैं, बल्कि राज्यसभा को अस्थायी सदन कहते हैं। क्या कहते हैं भैया? अस्थायी सदन कहते हैं। इसे लोकसभा को क्या कहते हैं? युवाओं का सदन कहते हैं। किसे क्या कहते हैं भैया? युवाओं का सदन कहते हैं। युवाओं का सदन किसे कहते हैं? लोकसभा को कहते हैं। बूढ़ों का सदन किसे कहते हैं भैया? तो बूढ़ों का सदन जो है वो राज्यसभा को कहते हैं। राज्यसभा का मेंबर बनने के लिए 30 साल और लोकसभा का मेंबर बनने के लिए 25 साल। अच्छा, बिहार में लोकसभा का 40 सीट है, राज्यसभा का टोटल सीटों की संख्या कितनी हो जाती है भैया? तो वो हो जाती है, वो हो जाती है कितनी? 16। कितना है? 16 है। ठीक है, कोई दिक्कत है नहीं ना? चलो ये सारी बातें हो जाती यहाँ पर। बताओ नेक्स्ट, भारतीय नौसेना की प्रथम महिला पायलट सब लेफ्टिनेंट शिवांगी स्वरूप कहाँ से है? तो भारतीय नौसेना की प्रथम महिला पायलट सब लेफ्टिनेंट शिवांगी कहाँ की है? तो वह है बिहार की। कहाँ की है भैया? बिहार की है। और इसका जन्म कहाँ पे? बिहार के मुजफ्फरपुर में हुआ है। कहाँ पे? तो बिहार के मुजफ्फरपुर में इनका जन्म हुआ है। मुजफ्फरपुर में इनका भी जन्म हुआ है। ठीक है, कोई दिक्कत है नहीं ना? रश्मि कुमारी का भी जन्म यहीं पे हुआ है। आईडी के रूप में दिलीप कुमार जी, आपको कुछ नहीं लेके जाना है, आप सिर्फ और सिर्फ आधार कार्ड लेके जाना और अपना हॉल टिकट लेके जाना, ठीक है। और आपका जो हॉल टिकट होगा उसके नीचे में डिस्क्रिप्शन दिया होगा, उस डिस्क्रिप्शन को पढ़ना, आपको पता चल जाएगा। आप प्लीज़ कॉपी पेस्ट ना करें आप, ठीक है, कोई दिक्कत है नहीं ना? तो ये सारी बातें समझ में आ गया। भारतीय नौसेना के प्रथम महिला पायलट सब लेफ्टिनेंट शिवांगी स्वरूप कहाँ से है? तो वो है बिहार से। अच्छा, राजस्थान के बारे में देखोगे तो राजस्थान में ना महत्वपूर्ण लेक है, जैसे कि सांभर लेक है, कौन सा? सांभर लेक, और साथ ही साथ नक्की लेक, कौन सा? नक्की लेक। नक्की लेक जो है यहीं पे है। सांभर झील और नक्की झील कहाँ पे है? राजस्थान में है। बिहार की बात करें तो बिहार के महत्वपूर्ण झरना के बारे में, तो बिहार में कौन कौन सा महत्वपूर्ण झरना झरना है? तो वो हो जाता है रोहतास में। बिहार के रोहतास में दो ठो महत्वपूर्ण झरना है जिसको धुआं कुंड और मंझर कुंड कहते हैं। क्या कहते हैं? धुआं कुंड, धुआं कुंड और मंझर कुंड जलप्रपात कहते हैं। ठीक उसी प्रकार बिहार के नवादा में ककोलत जलप्रपात भी है। कौन सा है? ककोलत जलप्रपात भी कहाँ पे है? तो बिहार के नवादा में। आप मुझे बताओ उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में एक वन्य जीव अभ्यारण्य है जिसे क्या कहते हैं? दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। कौन सा भैया? दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो उत्तर प्रदेश में है। अच्छा, मध्य प्रदेश के बारे में, मध्य प्रदेश का फेमस नृत्य जो है वो कुचिपुड़ी है। कौन सा? कुचिपुड़ी फेमस नृत्य हो जाता है। मध्य प्रदेश नहीं, आंध्र प्रदेश का कुचिपुड़ी है। मध्य प्रदेश के बारे में आप मुझे बताओ, मध्य प्रदेश को टाइगरों का स्टेट कहा जाता है। क्या चीज? टाइगरों का स्टेट कहा जाता है। ठीक है, चलो बताओ, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद कितने वर्ष तक भारत के राष्ट्रपति रहे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे। क्या थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति, भारत के फर्स्ट राष्ट्रपति थे। और भारत के फर्स्ट राष्ट्रपति कितने वर्ष तक? तो वो रहे बारह वर्षों तक। कितने वर्षों तक? बारह वर्षों तक। ये राष्ट्रपति के पद पर कब नियुक्त होते हैं? तो 24 जनवरी 1950 को। कब? 24 जनवरी 1950 को। 24 जनवरी 1950 को यह भारत के राष्ट्रपति के पद पर नियुक्त होते हैं। ठीक इसी के क्रम में जब यह राष्ट्रपति के पद पर नियुक्त होते हैं तो धीरे धीरे आगे जाते जाते, इससे पहले 24 जनवरी को ही हमारे भारत में बहुत महत्वपूर्ण काम हुआ था भारतीय संविधान सभा के द्वारा। क्या चीज़? तो जनगण मन यानी कि राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत, क्या चीज़? राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत को अपना लिया गया। अच्छा, राष्ट्रगीत किसके द्वारा लिखा गया है? तो राष्ट्रगीत जो है हमारे संविधान सभा का वो लिखा गया है बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा। किसके द्वारा? बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा। राष्ट्रगीत जो है यह हमारे संविधान में लिया गया है आनंद मठ से। कहाँ से? तो आनंद मठ से जो है इसे लिया जाता है। आनंद मठ से राष्ट्रगीत को लिया गया है। बल्कि जनगण मन, क्या चीज भैया? तो ये जो जनगण मन दिख रहा है यानी कि राष्ट्रगान, ये राष्ट्रगान को लिखने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? तो इसका नाम होता है बताओ रविंद्रनाथ टैगोर। क्या चीज? रविंद्रनाथ टैगोर जो है ये लिखते हैं राष्ट्रगान। और ये तत्व बोधनी की ग्यारह पंक्ति वाला क्या चीज है? तत्व बोधनी। तत्व बोधनी के ग्यारह, तत्व बोधनी एक पुस्तक है जिसके ग्यारह पंक्तियों का ये कविता है। और राष्ट्रगान जो शुरू शुरू में था वो कौन सा? संस्कृत भाषा में था। क्या चीज में? संस्कृत भाषा में था। बाद में वर्ष 1921 ईस्वी में कौन? तो ये रविंद्रनाथ टैगोर इसे हिंदी में का क्या चीज में? तो इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। क्या चीज में भैया? इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। और इसका नाम क्या रखते हैं? The morning song of India. The morning song of India, M M R N G मतलब मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया। ठीक, क्या नाम रखते हैं? The morning song of India. ठीक है, कोई दिक्कत है? क्लियर है? ऊपर करिए, ऊपर करिए। हाँ, हाँ जी बिल्कुल एक ही है, ठीक है। बताओ बिहार के वित्त मंत्री को कौन नियुक्त करता है? अच्छा बिहार के वित्त मंत्री कौन है अभी वर्तमान में, प्रेजेंट में, क्या चीज, प्रेजेंट में बिहार के वित्त मंत्री विजय कुमार है। कौन है? विजय कुमार है। अच्छा आपको पता होगा कि वित्त मंत्री बिहार के जो है उन्होंने क्या करा है, तो इस बार का वर्ष 2022-23 का, क्या चीज, वर्ष 2023-24 का बिहार बजट पेश किया था। क्या चीज़? बिहार बजट किसने पेश किया? तो बिहार के वित्त मंत्री 2023-24 के बजट पेश करते हैं। और ये जो बजट पेश करते हैं 2023-24 का, इसी के क्रम में क्या कहा जाता है पता है आपको? बिहार बजट 2023-24 जो बजट पेश करते हैं इसका आकार दो लाख इकसठ हज़ार आठ सौ पचासी करोड़ था। कितना? दो लाख इकसठ हज़ार आठ सौ पचासी करोड़ क्या था? बिहार बजट का आकार था। सबसे ज़्यादा पैसा आएगा कहाँ से? तो सबसे ज़्यादा पैसा जो है वो केंद्रीय करों में हिस्सेदारी से आएगा। क्या चीज़ में? केंद्रीय करों में हिस्सेदारी से आएगा। सबसे ज़्यादा पैसा जाएगा कहाँ पे? तो सबसे ज़्यादा पैसा जाएगा, सबसे पहले सबसे ज़्यादा पैसा जाएगा कहाँ पे? तो समाज कल्याण में जाएगा। समाज कल्याण में अड़तीस प्रतिशत जाएगा, बल्कि केंद्रीय करों में हिस्सेदारी से हमें उनचालीस प्रतिशत आएगा। इस बार का फिस्कल डेफिसिट यानी कि राजकोषीय घाटा कितना है? तो राजकोषीय घाटा टोटल हो जाता है कितना? 2.98 प्रतिशत। कितना है? 2.98 प्रतिशत राजकोषीय घाटा है बिहार का। ठीक, इसी के क्रम में एक चीज और देखिए, बिहार के वित्त मंत्री को कौन नियुक्त करता है? तो बिहार के वित्त मंत्री को राज्यपाल नियुक्त करते हैं। अच्छा आपको पता होगा कि अनुच्छेद एक सौ तिरपन में राज्यपाल के पद की चर्चा है। क्या चीज की? तो राज्यपाल के पद की चर्चा है। और राज्यपाल का पद हमने कहाँ से लिया है? तो कनाडा के संविधान से लिया। कहाँ से? कनाडा के संविधान से हमने राज्यपाल का पद लिया है। तो कनाडा के संविधान से हमने क्या लिया है? तो राज्यपाल का पद लिया है। ठीक, इसी के क्रम में देखोगे तो एक सौ तिरपन के बाद क्या होता है? अनुच्छेद एक सौ चौवन और अनुच्छेद एक सौ चौवन कहता है राज्यपाल कार्यपालिका का क्या होगा? प्रधान होगा। और कार्यपालिका का प्रधान होने के कारण राज्यपाल क्या करते हैं? तो बिहार के वित्त मंत्री को नियुक्त करते हैं। यानी कि जब संविधान का अनुच्छेद एक और अनुच्छेद एक पढ़ोगे तो अनुच्छेद एक में कहता है राज्यपाल की सहायता एवं सलाह के लिए एक मंत्रिपरिषद का गठन किया जाएगा। क्या चीज? अनुच्छेद एक में क्या कहा जाता है? तो राज्यपाल की सहायता एवं सलाह के लिए एक मंत्रिपरिषद का गठन किया जाएगा। और अनुच्छेद एक क्या कहता है? राज्यपाल के, राज्यपाल सीएम की नियुक्ति करेंगे और सीएम के सलाह से अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करेंगे। अनुच्छेद एक और अनुच्छेद एक समझ लो पहले। अनुच्छेद एक क्या कहता है? राज्यपाल के सहायता, किसके? तो राज्यपाल के सहायता, क्या चीज में भाई? तो राज्यपाल के सहायता एवं सलाह के लिए, क्या चीज के लिए? तो राज्यपाल के सहायता एवं सलाह के लिए एक मंत्री परिषद का गठन किया जाए, के लिए एक मंत्री परिषद का गठन किया जाएगा। ठीक है, क्या चीज किया जाएगा? मंत्री परिषद का गठन किया जाएगा। वहीं पे अनुच्छेद एक कहता है कि राज्यपाल किसका नियुक्ति करेंगे? तो राज्यपाल जो है वो सीएम की नियुक्ति करेंगे और सीएम के सलाह से अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करेंगे। यानी कि राज्यपाल अब एकमात्र कठपुतली के समान हो जाएगा। क्या चीज? राज्यपाल जो है एक कठपुतली के समान होगा। जैसे अनुच्छेद तिहत्तर और चौहत्तर। अनुच्छेद तिहत्तर क्या कहता है? राष्ट्रपति को नियुक्त कौन करेगा? तो राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति के सहायता एवं सलाह के लिए एक मंत्री परिषद होगा। अनुच्छेद चौहत्तर कहता है कि राष्ट्रपति पीएम की नियुक्ति करेंगे और पीएम के सलाह से अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करेंगे। ठीक है जी, कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत है नहीं ना? चलो ये सारी बातें क्लियर है। विधानसभा अध्यक्ष कौन है? तो विधानसभा अध्यक्ष वर्तमान में अवध बिहारी चौधरी है। कौन है भैया? अवध बिहारी चौधरी जो है ये वर्तमान में बिहार विधानसभा के अध्यक्ष है। तो अवध बिहारी चौधरी क्या है? तो विधानसभा के अध्यक्ष हो जाते हैं। मुख्यमंत्री कौन है ये बात तो पता ही है आपको। बताओ, बिहार के निम्नलिखित नेताओं में से किसे भारत रत्न मरणोपरांत मिला और उन्हें मैग्सेसे पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया? अच्छा, आपको पता होगा कि एक जयप्रकाश नारायण नामक व्यक्ति हुए भारत में। कौन? जयप्रकाश नारायण नामक एक व्यक्ति हुए जिन्होंने, जिनका जन्म बिहार के सारण जिले में हुआ। कहाँ पे? सारण जिले में होता है। सारण जिले में क्या होता है? तो जन्म होता है। इनकी वाइफ जो थी, इनकी वाइफ प्रभावती देवी थी और प्रभावती देवी का जन्म कहाँ होता है? तो सिवान जिले में होता है। कहाँ पे होता है? सिवान जिले में। अच्छा, जयप्रकाश नारायण जो थे उन्हें, उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में आईएनसी ज्वाइन करा। कैसे? इंडियन नेशनल कांग्रेस को ज्वाइन करा। इससे पहले उन्नीस सौ सत्रह में जब चंपारण सत्याग्रह हुआ था तो इसमें साथ दिए थे किसको? तो इसमें साथ देते हैं किसको बताओ मुझे? तो वो आ, महात्मा गांधी के साथ देता है। ठीक है, ठीक इसी के क्रम में उन्नीस सौ उनचालीस में ये भाग लेते हैं। उन्नीस सौ बयालीस में कब? तो 9 अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इन्हें गिरफ्तार कर लिया जाता है और गिरफ्तार करने के बाद इन्हें जेल में डाल दिया जाता है। कहाँ पे? गिरफ्तार कर लिया जाता है और गिरफ्तार में करने के बाद जेल में डाल दिया जाता है। और ग्यारह नवंबर उन्नीस सौ छियालीस, उन्नीस सौ बयालीस को यह जेल से फरार होकर के नेपाल चले जाते हैं। कौन से जेल में जाला डाला जाता है? तो वो डाला जाता है हजारीबाग जेल में। कहाँ पे? हजारीबाग जेल में डाला जाता है। लेकिन 11 नवंबर 1942 को दीपावली के दिन यह भाग जाते हैं और भाग जा भाग करके कहाँ चले जाते हैं?
ठीक है भैया, कहाँ चले जाते हैं भाग करके? तो ये भाग करके चले जाते हैं, बोलो कहाँ पे भैया, बोलो तो सही, कहाँ पे जाते हैं? ठीक है भैया, कोई दिक्कत है नहीं ना। तो नेपाल चले जाते हैं और नेपाल में आपको बताई हम कि 11 नवंबर 1942 को हजारीबाग जेल में इन्हें गिरफ्तार किया जाता है और नेपाल में आज़ाद दस्ता का गठन करते हैं। फिर आगे क्या होता है, वर्ष 1965 में, वर्ष 1965 में इन्हें मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। कौन सा? तो मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। वर्ष 1999 में इन्हें एक पुरस्कार मिलता है जिसे भारत रत्न कहते हैं। क्या कहते हैं? भारत रत्न कहते हैं। और मैग्सेसे पुरस्कार को एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। क्या चीज? मैग्सेसे पुरस्कार को एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है और उस व्यक्ति का नाम है जयप्रकाश नारायण। ठीक है, अच्छा जयप्रकाश नारायण के बारे में और देखो, इनके कार्य, इनके कारनामे देखोगे तो मजा आ जाएगा। जयप्रकाश नारायण को लोकनायक के रूप में भी जानते हैं। किस नाम में? तो लोकनायक के रूप में भी जानते हैं। इन्होंने सर्वोदय पार्टी की गठन करी। कौन सी? तो सर्वोदय पार्टी की गठन कौन करते हैं? तो इन्हीं के द्वारा करते हैं सर्वोदय पार्टी की गठन। ठीक इसी के क्रम में एक चीज और देखोगे, जब सर्वोदय पार्टी की गठन होती है, क्या चीज? सर्वोदय पार्टी की गठन होती है, फिर बाद में संपूर्ण क्रांति का आह्वान जो है इन्हीं के द्वारा किया जाता है। क्या चीज? संपूर्ण क्रांति का आह्वान। संपूर्ण क्रांति का आह्वान कब? तो वर्ष 1974 में। कब जी? वर्ष 1974 में इन्हीं के द्वारा किया जाता है। ठीक है, कोई दिक्कत है नहीं ना? चलो आगे बढ़े। बताइए निम्नलिखित में से कौन बिहार के किसान नेता थे? अभी अभी जस्ट मैंने बताया बिहार के किसान नेता जय, इसको हाइड करिए ना। ठीक है जी, कोई दिक्कत है नहीं ना। यहाँ पे देखोगे तो निम्नलिखित में से कौन बिहार के किसान नेता थे? तो भैया जी बिहार किसान नेता कौन होते हैं बताओ मुझे। तो बिहार के किसान नेता जो है उस व्यक्ति का नाम होता है कार्यानंदन शर्मा। कौन? कार्यानंदन शर्मा जो है वो बिहार किसान नेता थे। अच्छा आपको पता होगा कि स्वामी सहजानंद सरस्वती जो थे, कौन? स्वामी सहजानंद सरस्वती। स्वामी सहजानंद सरस्वती जो है वो कहाँ के थे? यूपी के गाजीपुर के थे। कहाँ के थे? यूपी में गाजीपुर है वहाँ के वो थे। ठीक इसी प्रकार देखोगे तो यहाँ पे तो बात खत्म ही है। आगे बढ़े, बताइए राजकुमार शुक्ल किस गांव के निवासी थे? भैया राजकुमार शुक्ल अपने आप में एक अलग ही कैरेक्टर है। राजकुमार शुक्ल जी जो है ये अपने आप में एक अलग ही कर, ऊपर ऊपर देखो थोड़ा और ऊपर, क्या कहता है पता है एक लड़का, प्रपोज तो हम भी करेंगे उसे, लेकिन लव लेटर से नहीं, ज्वाइनिंग लेटर से। क्या बात है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा जी। सबका सोच अगर ऐसा हो ना तो किसी भी लड़के या फिर लड़कियों के बीच में दरार नहीं आएगा, ठीक है। हाँ सही बात है, प्रपोज करो ज्वाइनिंग लेटर से। पढ़ लो, अभी पढ़ने का वक्त है। राजकुमार शुक्ला किस गांव के निवासी थे? तो राजकुमार शुक्ल जी जो है आपको पता होगा क्या चीज़, राजकुमार शुक्ल 1916 में, कब? 1916 के लखनऊ अधिवेशन में भाग लेते हैं। कहाँ पे? तो लखनऊ अधिवेशन में भाग लेते हैं। लखनऊ अधिवेशन में जो राजकुमार शुक्ल जी भाग लेते हैं, तो इसी अधिवेशन में क्या होता है आप मुझे बताओ? लखनऊ अधिवेशन में राजकुमार जी शुक्ल जी भाग लेते हैं। इसी लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता कौन कर रहे होते हैं? तो इसकी अध्यक्षता जो है वो कौन? अंबिका चरण मजमूदार कर रहे होते हैं। कौन? मजमूदार जी जो है वो करते हैं, मजमूदार, मजमूदार जी करते हैं। कौन करते हैं? मजमूदार जी करते हैं। और अंबिका चरण मजमूदार जब इसकी अध्यक्षता करते हैं, इसी के बीच महात्मा गांधी भी इसमें भाग लेते हैं। और ब्रजकिशोर शर्मा और राजकुमार शुक्ल, राजकुमार शुक्ल और ब्रजकिशोर शर्मा, कौन जी? ब्रजकिशोर शर्मा जो है ये दोनों बिहार से कांग्रेस पार्टी का नेतृत्व करते हैं। और यहीं पे महात्मा गांधी को इन्वाइट करते हैं, क्या चीज़? बिहार आने के लिए। और बिहार में महात्मा गांधी आते भी हैं अप्रैल 1917 में। कब? अप्रैल 1917 में महात्मा गांधी जी जो है वो बिहार आते हैं। और बिहार में किसान, मतलब किसान से जबरदस्ती खेती करवा रहा होता है अंग्रेज, क्या चीज़ का? नील का खेती। और यह नील खेती जो था ये तीन बट्टा बीस था, यानी कि 20 कट्ठा खेत में से 3 कट्ठा खेत पर आपको नील की खेती करनी है। और इसे ही समाप्त करते हैं कौन? महात्मा गांधी जो है इसे समाप्त करवा देते हैं। क्या करते हैं भैया? महात्मा गांधी इसे समाप्त करवा देते हैं। और इसे समाप्त करवाने के बाद इसी क्रांति को चंपारण सत्याग्रह कहा जाता है। और वर्ष उन्नीस वर्ष 2017 में, कब? तो वर्ष 2017 में जो है गांधी के चंपारण आने की, क्या चीज? चंपारण आने की सौवीं वर्षगांठ मनाया गया। ये सौवीं वर्षगांठ अप्रैल 2017 में मनाया गया। कब मनाया गया? अप्रैल 2017 में गांधी के चंपारण पधारने की सौवीं वर्षगांठ मनाया गया। ठीक है जी, कोई दिक्कत है नहीं ना? चलो आगे बढ़े, बताओ इसका। श्रीनिवास, अच्छा यहाँ पे जो है इसके साथ साथ कौन थे? इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा? मुरली भरहवा के थे। कहाँ के? मुरली भरहवा के। यहाँ पर महात्मा गांधी जी ने एक स्कूल की भी स्थापना की। क्या चीज़ की? तो एक स्कूल की भी स्थापना करते हैं। तो मुरली भरहवा गांव में एक स्कूल की स्थापना किसने की? तो वो करते हैं महात्मा गांधी। ठीक है, कोई दिक्कत है भैया? नहीं ना? चलो आगे बढ़े।
हमें तो पता भी नहीं चला था उस टाइम, तो मैं भी थी। पढ़ लो आयु जी, अब अच्छा रहेगा, बहुत देर बकवास कर लिए, ठीक है, चलो पढ़ो। श्रीनिवास चंद्र दास गुप्ता थे। श्रीनिवास चंद्र दास गुप्ता कहाँ के थे? तो पुरुलिया के थे। कहाँ के थे? पुरुलिया के श्रीनिवास चंद्र गुप्ता जी थे। अच्छा, पटना से, पटना में के सीताराम आश्रम में, कहाँ पे? सीताराम आश्रम में अस्थायी निवास किसने बनाया? तो वो बनाते हैं स्वामी स्वामी सहजानंद ने। कौन? स्वामी सहजानंद जी जो थे वो पटना में, पटना के सीताराम आश्रम में अपना अस्थायी निवास बनाते हैं। अच्छा, हाजीपुर का केला तो बहुत फेमस है भैया, हाजीपुर का केला जिसने नहीं खाया वो क्या ही खाया, ठीक है। अब इसी के क्रम में पटना के बारे में देखो तो पटना बिहार का सबसे बड़ा नगर है। क्या है? बिहार का सबसे बड़ा नगर, सबसे बड़ा शहर बोलो या फिर बड़ा नगर बोलो, वो कौन सा है? वो पटना हो जाता है। डियर फ्रेंड्स, आपको मुजफ्फरपुर के बारे में पता होगा। किसके बारे में? मुजफ्फरपुर के बारे में पता होगा। मुजफ्फरपुर के बारे में, मुजफ्फरपुर जो है ये बिहार में, क्या चीज? मुजफ्फरपुर जो है ये बिहार का एक जिला है और यहाँ पर तुर्की मेला लगता है। कौन सा? तुर्की मेला और हरदी मेला लगता है। कौन सा? तुर्की मेला और हरदी मेला जो है ये लगता है। अच्छा, मधुबनी के बारे में आपको पता है? मधुबनी के बारे में आपको पता है? मधुबनी में एक मेला लगता है जिसको सौराठ मेला कहते हैं। कौन सा? सौराठ मेला कहते हैं। और सौराठ नामक गाँव में यह सौराठ मेला लगता है। और ठीक है, सौराठ मेला लगता है और सौराठ मेला इतना फेमस है, अगर किसी का विवाह नहीं हो रहा है ना तो इस सौराठ मेला में ऐसा होता है, ये पंद्रह दिनों तक मेला लगता है और इसमें पुरुष और स्त्रियां दोनों होती है, लड़के और मतलब दुल्हन और दूल्हे दोनों होते हैं। आप एक दूसरे को पसंद करके विवाह कर सकते हो, ऐसा होता है सौराठ मेला में। तो जितने भी जितने भी लोग हो और चाह रहे हो कि नौकरी से पहले शादी कर ले तो चले जाना हमारे बिहार के मधुबनी जिला और मधुबनी में सौराठ नामक गांव, यहाँ पे मेला लगता है, आराम से शादी कर लेना, ठीक है। लेकिन पहले पढ़ लो, पहले पढ़ लोगे तभी तो कोई मिलेगा भी, नहीं तो सब भगा देगा। बिना नौकरी का कुछ नहीं है। लॉर्ड सिन्हा ने 1921 में कहाँ के गवर्नर पद से त्याग पत्र दिया था? बताओ, लॉर्ड सिन्हा जो थे वो कहाँ के, कब लॉर्ड सिन्हा ने 1921 में कहाँ के गवर्नर पद से त्याग पत्र दिया था, बताओ मुझे। तो वो लॉर्ड सिन्हा 1921 में बिहार ओडिशा के गवर्नर पत्र से त्याग देते। अच्छा, आपको पता होगा वर्ष 1921 में ही बिहार ओडिशा विधान परिषद का गठन होता है। क्या चीज? बिहार ओडिशा, बिहार ओडिशा विधान परिषद से क्या चीज? बिहार ओडिशा विधान परिषद का गठन होता है। विधान परिषद, विधान परिषद विधान परिषद का गठन होता है। कब गठन होता है? विधान परिषद का गठन होता है। अच्छा, आपको पता होगा कि 1 अप्रैल 1936 को 1935 के एक्ट के आधार पर, कब? 1935 के एक्ट के आधार पर 1 अप्रैल 1936 को बिहार से ओडिशा अलग हो जाता है। कौन? बिहार से ओडिशा अलग हो जाता है। अच्छा, आपको ये भी पता होगा कि 15 नवंबर सन 2000 को, कब? 15 नवंबर सन 2000 को बिहार से झारखंड भी अलग हो जाता है। कब? बिहार से झारखंड भी अलग हो जाता है। कौन? तो बिहार से झारखंड भी अलग हो जाता है। ठीक है, कोई दिक्कत है नहीं ना। इसी के क्रम में देखोगे बंगाल से बिहार कब अलग हुआ? तो बंगाल से बिहार अलग होता है 22 मार्च। कब भैया? 22 मार्च सन 2000 को अलग होता है। 22 मार्च सन 2000 को कौन अलग होता है? तो बिहार से बंगाल, बंगाल से बिहार अलग होता है। अच्छा, आपको पता होगा कि ये जो पंजाब है ना, ये पंजाब नहीं था, पहले क्या था? पेप्सू था। क्या था? पेप्सू था। क्या था? पेप्सू था। पेप्सू का मतलब क्या होता है? Punjab and East Patiala State Union. इसके बारे में शायद आपको पढ़े होंगे आ, पॉलिटी वाले क्लास में, पॉलिटी वाले सर पढ़ाए होंगे, अगर बिहार एसएससी के प्रैक्टिस सेट या फिर कहीं पे तो पढ़े होंगे। पेप्सू, पेप्सू क्या था? Patiala and East Punjab State Union. और ये जो है ये चार राज्यों में टूट जाता है। कब? ये चार राज्यों में टूट जाता है उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में। इसके बारे में आपको पता होगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ये सारी बातें क्लियर है। बताइए, फणीश्वर नाथ रेणु का जन्म कहाँ हुआ था? फणीश्वर नाथ रेणु का जन्म कहाँ हुआ था? वह स्थान जहाँ पे जो जूट उत्पादन में बिहार का सबसे अग्रणी जिला है, वहीं पे फणीश्वर नाथ रेणु का जन्म हुआ था। अब मुझे बताओ, मैंने इतना हिंट दे दिया, अब तो आप बता ही सकते हो। जो जूट उत्पादन में, जूट उत्पादन का सबसे बड़ा, बताओ, ये तो बता ही सकते हो, मैंने इतना हिंट दे दिया। हाँ, कहाँ पे? पूर्णिया में। और पूर्णिया जो है वो जूट उत्पादन का सबसे बड़ा जिला हो जाता है। क्या चीज? जूट उत्पादन में, जूट उत्पादन में सबसे बड़ा जिला है। सबसे बड़ा क्या है? सबसे बड़ा, सबसे बड़ा जिला है। क्या चीज? जूट उत्पादन में सबसे अग्रणी जिला है। ठीक इसी के क्रम में पटना की बात करोगे तो पटना चूना पत्थर के उत्पादन में बहुत अग्रणी है। ठीक है, और पटना के बारे में बात करो तो पटना के बारे में आपको पता होगा बिहार का सबसे, बिहार का सबसे कम ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला। क्या चीज? बिहार का सबसे कम ग्रामीण, बिहार का सबसे कम ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला। तो बिहार का सबसे कम ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला कौन सा है भैया? तो वो हो जाता है पटना। अच्छा, पूर्णिया जो है बिहार का सबसे कम, बिहार का सबसे कम साक्षरता वाला जिला है। यहाँ पे कितना साक्षरता है? तो यहाँ पे जो साक्षरता है वो तिरपन प्रतिशत साक्षरता है। कितना है? तिरपन प्रतिशत। अच्छा, भागलपुर के बारे में आपको पता है, भागलपुर को सिल्क सिटी के नाम से भी जानते हो। किस नाम से? सिल्क सिटी के नाम से जानते हो। भागलपुर रेशम उत्पादन में सबसे अग्रणी जिला है पूरे भारत का। ठीक है, अब क्या है, हटाओ हटाओ थोड़ा सा ऊपर करो। पेप्सू को पेप्सी लिख दिया, किसने लिख दिया पेप्सी? मैंने पेप्सू को पेप्सी ही लिखा, बेवकूफ। मुंगेर में, मुंगेर गन्ना उत्पादन में सबसे अग्रणी जिला है, गन्ना उत्पादन में सबसे अग्रणी जिला है मुंगेर में। मुंगेर को मीर कासिम ने अपनी राजधानी बनाई। किसने? मीर कासिम ने मुंगेर को क्या बनाया? तो अपना राजधानी बनाता। मीर कासिम क्या करता? मुंगेर को अपना राजधानी बनाते हैं। ठीक है, बताओ श्री नरसिंह नारायण क्या थे? श्री नरसिंह नारायण क्या थे? श्री श्री नरसिंह नारायण जो थे वो समाजवादी थे। क्या थे भैया? समाजवादी, यानी कि ये समाज का भलाई करना चाहते थे। अच्छा, आपको पता होगा इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी को पता था कि अगर हमें सत्ता में बने रहना है तो समाज की ओर झुका रहना पड़ेगा। किसकी ओर? तो समी समाज की ओर झुका रहना पड़ेगा। ठीक है, बताओ राजेंद्र प्रसाद कहाँ के रहने वाले थे? राजेंद्र प्रसाद जी कहाँ के रहने वाले थे भैया? तो राजेंद्र प्रसाद जी रहने वाले थे बिहार के। कहाँ के? बिहार के। अच्छा, बिहार में कहाँ से? तो बिहार के सिवान जिले में। कहाँ से? सिवान जिले में। और सिवान जिले में एक जीरादेई नामक गांव है। कौन सा? जीरादेई नामक गांव है, यहीं पे इनका जन्म होता है। तो राजेंद्र प्रसाद कहाँ के रहने वाले थे? राजेंद्र प्रसाद बिहार के सिवान जिले के जीरादेई नामक गाँव से थे। ठीक, इसी के क्रम में आप मुझे बताओ उत्तर प्रदेश से कौन थे? तो उत्तर प्रदेश के बहुत ही दिग्गज नेता बिहार गए थे, जिसका नाम क्या था? तो स्वामी सहजानंद सरस्वती। क्या नाम था? सहजानंद जी। सहजानंद जी थे उत्तर प्रदेश के। अच्छा, आप मुझे बताओ कि सिवान जिले के सिवान जिले के जीरादेई नामक गांव में भारत के प्रथम राष्ट्रपति का जन्म होता है। क्या चीज? भारत के प्रथम राष्ट्रपति। भारत के जो प्रथम राष्ट्रपति थे, अनुच्छेद संतावन जब पढ़ोगे आप, आर्टिकल 57, तो आर्टिकल 57 कहता है कि एक ही राष्ट्रपति, क्या चीज? एक ही राष्ट्रपति दोबारा निर्वाचित हो सकता है। अनुच्छेद संतावन क्या कहता है? भारतीय संविधान का अनुच्छेद संतावन कहता है कि क्या चीज? तो अनुच्छेद अनुच्छेद संतावन क्या कहता है? एक ही राष्ट्रपति दोबारा निर्वाचित हो सकता है। अब दोबारा निर्वाचित होने वाला भारत का एकमात्र राष्ट्रपति जिसका नाम है राजेंद्र प्रसाद, और राजेंद्र प्रसाद भारत के सबसे लंबे कार्यकाल तक रहने वाले व्यक्ति है। और ये कितने? बारह वर्ष तक भारत के राष्ट्रपति रहे। कितने वर्ष तक? भारत के वर्ष बारह वर्ष तक राष्ट्रपति रहे। अच्छा, आपको ये भी पता होगा हमने भारत का प्रथम राष्ट्रपति दिया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। हमने संविधान सभा का अस्थायी तथा अस्थायी अध्यक्ष दोनों दिया। फिर भी हमारे बिहार को सब लोग पिछड़ा कहते हैं, लेकिन हाँ है पिछड़ा कुछ मामलों में, क्योंकि बिहार में जो है ना करप्शन बहुत ज़्यादा। अच्छा, जहाँ गरीबी होगा वहाँ पे तो करप्शन होगा ना, सिंपल सी बात है। अगर बिहार की गरीबी दूर हो जाए तो यकीन मानो बिहार से करप्शन दूर हो जाएगा, ठीक है। तो बिहार में सबसे पहले गरीबी दूर करना पड़ेगा, और गरीबी दूर करने के लिए हमें शिक्षित होना पड़ेगा। क्या चीज़? बिहार की गरीबी दूर करने के लिए सबसे पहले हमें शिक्षित होना पड़ेगा। और बिहार करप्ट क्यों है? करप्ट होने के पीछे का वजह तो जानो। करप्ट होने के पीछे का एक ही वजह है, वो है गरीबी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। बताओ, पूर्व में बंगाल का दुख कहे जाने वाले बिहार से उद्गम होने वाले नदी का क्या नाम है? बताओ, बोलो कि तुमने कहा था कि हर शाम तुम मुझे याद करोगे, क्या हुआ? भूल गए या फिर तुम्हारे से यहाँ शाम ही नहीं होती है? ठीक है, तो यही है नेताओं का कहना। नेता तो बड़े बड़े वादे कर देते हैं कि हम आपके बिहार में ये कर देंगे, वो कर देंगे, ये बदल देंगे, वो बदल देंगे, लेकिन जीत के आने के बाद अपने सारे वायदे कानून सब कुछ भूल जाते हैं। इसीलिए कहते हैं ना कि तुमने कहा था कि तुम मुझे हर शाम याद करोगे, क्या हुआ? तुम मुझे भूल गए या फिर तुम्हारे यहाँ शाम ही नहीं होती है। तो उनके लिए शाम बस पाँच वर्षों पर होता है, ठीक है, ये बात याद रखना। आगे बढ़े, बताओ, पूर्व में बंगाल का दुख किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है दामोदर नदी को। अच्छा, बिहार का दुख, सौरो ऑफ बिहार किसे कहा जाता है? बिहार का शोक किसे कहा जाता है? बिहार का शोक कहा जाने वाले नदी का नाम क्या है? तो उस नदी का नाम है, आप मुझे बताओ, कोसी नदी। तो बिहार का शोक किस नदी को कहते हैं? कोसी नदी को बिहार का शोक कहते हैं, ठीक है भैया। तो कोसी नदी को क्या कहते हैं? बिहार का शोक कहते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं ना। चलो आगे बढ़ते, बताओ, छोटा नागपुर का पठार क्या है? छोटा नागपुर का पठार जो है एक संप्राय भूमि है। क्या है? एक संप्राय भूमि। अच्छा, आपको पता होगा कि बिहार जो है वो बिहार ऐसे है और यहाँ पे सोमेश्वर की पहाड़ी है। कहाँ पे? यहाँ पे सोमेश्वर की पहाड़ी, और सोमेश्वर की पहाड़ी जो है वो वेस्ट चंपारण में। कहाँ पे? सोमेश्वर की पहाड़ी पश्चिम चंपारण में। क्या चीज?
पश्चिम चंपारण है। सोमेश्वर की पहाड़ी कहाँ हो जाता है? पश्चिम चंपारण में। और सोमेश्वर की पहाड़ी हमने तीन भागों में बांटा है। पहला सोमेश्वर की पहाड़ी, दूसरा दून घाटी या फिर हरहा घाटी, और तीसरा जो है वो रामनगर दून है। क्या है? रामनगर दून है। ठीक है, चलो ये क्या है? संप्राय भूमि है। बताओ नेक्स्ट क्वेश्चन, त्रिवेणी नहर में किस नदी से पानी आता है? त्रिवेणी नहर में गंडक नदी से पानी आता है। अच्छा, गंडक नदी जो है वो बिहार में कहाँ से प्रवेश करता है? तो बिहार में वाल्मीकि नगर से प्रवेश करता है। कहाँ से? वाल्मीकि नगर से प्रवेश करता है। तो गंडक नदी कहाँ से? बिहार में वाल्मीकि नगर से प्रवेश करता है। साथ ही साथ आपको एक बात और पता होगा, क्या चीज? एक बात और पता होगा कि गंडक नदी जो है वो घड़ियाल प्रजनन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। यानी कि घड़ियाल प्रजनन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण कौन सी नदी है? घड़ियाल प्रजनन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण नदी वाल्मीकि नदी, वाल्मीकि गंडक नदी है। गंडक नदी परियोजना जो है ये बिहार की सबसे बड़ी परियोजना। गंडक गंडक नदी परियोजना क्या है? बिहार की सबसे बड़ी परियोजना है। ठीक है, इस बात को याद रखना। चलो, कोसी को बिहार का शोक कहते हैं। क्या कहते हैं? बिहार का शोक कहते हैं कोसी नदी को। बिहार का शोक कहते हैं कोसी नदी को। हम आपको बता दें कि एक एक करके हमने बहुत अच्छे से हर एक चीज़ को कवर करा और लाइन बाय लाइन पहले हिस्ट्री पढ़ाया, पॉलिटी पढ़ाया, इकोनॉमिक्स पढ़ाया, इकोनॉमिक्स के बाद बजट पढ़ सॉरी जनसंख्या जनगणना 2011 का जो था उससे रिलेटेड क्वेश्चन लाया, और अब बारी आता है मिक्स क्वेश्चन का। तो याद रखना, अब कल के क्लास से हम मिक्स क्वेश्चन करवाएंगे आपको। ठीक है, ऊपर करिएगा। किस देश की सीमा बिहार राज्य से जुड़ी है? बिहार राज्य से नेपाल की सीमा जुड़ी है। 726 किलोमीटर बाउंड्री शेयर करता है बिहार। किसके साथ? नेपाल के साथ। बिहार की सात जिला कौन कौन सा? वेस्ट चंपारण, ईस्ट चंपारण, कौन सा ईस्ट चंपारण, उसके बाद सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज। ये सात जिला जो है ये बिहार से साझा, मतलब नेपाल से साझा करता है। ठीक है, कोई दिक्कत है नहीं ना? चलो आगे बढ़े। टेन मिनट शो कब होगा? टेन मिनट शो होगा, टेंशन मत लो। गंगा का उत्तरी मैदान बिहार के कितने क्षेत्रफल पर विस्तृत है? तो गंगा का उत्तरी मैदान जो है ये छप्पन हजार छह सौ अस्सी किलोमीटर पर विस्तृत है। कितने? छप्पन हजार छह सौ अस्सी किलोमीटर पर। निम्नलिखित में से कौन से समूह की नदियां बिहार और उत्तर प्रदेश के बीच सीमा साझा करती है? तो वो करमनासा, गंडक और घाघरा नदी। अच्छा, घाघरा नदी को उत्तर प्रदेश में क्या कहते हैं पता है? सरयू नदी के नाम से जानते हैं। कौन से नदी? सरयू नदी के नाम से जानते हैं घाघरा नदी को। और घाघरा नदी यानी कि सरयू नदी के किनारे ही एक ठो शहर बसा हुआ है जिसको क्या कहते हैं? अयोध्या। क्या चीज? अयोध्या जो है वो सरयू नदी के किनारे ही बसा हुआ है। इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। कोई दिक्कत है नहीं ना? अच्छा, जितने लोग हो कम से कम उतने लोग तो सेशन को लाइक कर सकते हैं ना, कि नहीं कर सकते? क्या आप भी ना, सच में क्या ही कहें हम आपको, बताइए।
बिहार, उत्तर बिहार किसके लिए प्रसिद्ध है? तो उत्तर बिहार जो प्रसिद्ध है वो बाढ़ के लिए प्रसिद्ध है। क्या चीज़ के लिए प्रसिद्ध है भैया? बाढ़ के लिए उत्तर बिहार प्रसिद्ध हो जाता है। बताओ किस नदी को उत्तरी बिहार का शोक कहा जाता है? उत्तर बिहार का शोक गंडक नदी को कहा जाता है। किसको? गंडक नदी को कहा जाता है उत्तर बिहार का शोक। डियर फ्रेंड्स, हमने आपको ये क्वेश्चन हो गया आपके लिए एच डब्ल्यू, क्या हो गया? एच डब्ल्यू हो गया। उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत अच्छा लगा होगा हमारे साथ सेशन से जुड़ करके। आप मुझे ज़रा ये बताओ कि क्लास कैसी लगती है, क्लास समझ में आती है? समझ आती है? समझ आती है ना? इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी लोग एच डब्ल्यू में देना। डियर फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और बहुत ही अच्छे से पढ़ रहे होंगे। तो तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, गाते रहिए, गुनगुनाते रहिए और अच्छे से पढ़ते रहिए। जय हिंद।